जय माता रानी दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपकी अपने चैनल Radha Krishna Official में। उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय श्री हरि विष्णु जरूर लिखिएगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम पौष पूर्णिमा व्रत की कथा सुनेंगे, तो आप लोग वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। तो सबसे पहले बता दूं कि पौष मास के शुक्ल पक्ष को पूर्णिमा व्रत रखा जाता है, जो कि अब की बार ये शुभ तिथि हमें 25 जनवरी को मिला है 2024 में। दिन है गुरुवार। इस दिन चंद्रमा की पूजा की जाती है। चंद्रमा के पूजा करने से चंद्र दोष दूर होता है और कुंडली में चंद्रमा की स्थिति मजबूत होती है। पूर्णिमा के दिन सत्यनारायण भगवान की कथा सुन सकते हैं या खुद से कह भी सकते हैं और उनकी पूजा करते हैं। और इस दिन माता लक्ष्मी की पूजा जरूर करना चाहिए, क्योंकि जो सत्यनारायण भगवान होते हैं वो श्री हरि विष्णु की अवतार होते हैं, तो इसलिए उस दिन लक्ष्मी जी की भी पूजा करनी चाहिए। इनके पूजा करने से घर में धन परिपूर्ण रहता है। धार्मिक मान्यता के अनुसार इस दिन दान पुण्य जरूर करना चाहिए, क्योंकि इस दिन दान पुण्य करना इस दिन बहुत ही फलदायी होता है। तो चलिए दोस्तों, अब कथा सुनते हैं। कथा को आप लोग पूरा जरूर सुनिएगा। बहुत समय पहले की बात है, किसी नगर में एक साहूकार नाम का एक व्यक्ति रहता था। साहूकार की दो बेटी थी। दोनों बेटियां पूर्णिमा का व्रत रखती थी, लेकिन छोटी बेटी जो उसकी थी वो व्रत को हमेशा अधूरा रख देती थी और मन लगाकर पूजा पाठ नहीं करती थी। और दूसरी बेटी हमेशा पूरे मन और श्रद्धा से पूर्णिमा का व्रत करती थी। ऐसे ही समय बीतता गया। कुछ समय बाद साहूकार की दोनों बेटियों का विवाह हो गया और दोनों बेटियां अपने ससुराल चली गई। विवाह के बाद बड़ी बेटी ने, जो कि पूरे आस्था के साथ में पूर्णिमा का व्रत रखती थी, उसने बहुत ही सुंदर और स्वस्थ संतान को जन्म दिया। और जो छोटी बेटी थी, जो पूर्णिमा का व्रत अधूरा छोड़ देती थी, उसका संतान तो होता था लेकिन उसकी मृत्यु हो जाता था। वह काफ़ी परेशान रहने लगी। उसके साथ साथ पति तथा उसके घर वाले, ससुराल वाले सब परेशान रहने लगे। तब छोटी बेटी के ससुराल वालों ने ब्राह्मण को बुलाकर उनकी कुंडली को दिखाया और जानना चाहते थे कि उसके साथ ऐसा क्यों हो रहा है। तब कुंडली देखकर ब्राह्मण ने बताया कि इसने पूर्णिमा का व्रत अधूरा किया है, इसीलिए इसके साथ ऐसा हो रहा है। तब छोटी बेटी के ससुराल वालों ने ब्राह्मण से पूर्णिमा व्रत की विधि पूछने लगे। तब ब्राह्मण देवता ने उनको पूर्णिमा व्रत की विधि बताई, उसको व्रत रखने का सुझाव दिया। तो इस बार वह विधि पूर्वक व्रत रखा, लेकिन इस बार भी उसको संतान तो जन्म लिया, लेकिन कुछ दिन बाद वो भी मृत्यु को प्राप्त हो गया। तब छोटी बेटी ने मृत शिशु को पीढ़े पर लेटाकर उस पर कपड़ा रख दिया उसके बाद अपनी बहन को बुलाकर लाई और छोटी बहन ने अपनी बड़ी बहन को बैठने के लिए वही पीढ़ा दिया जिस पे उसका मृत संतान लेटा था। बड़ी बहन ने उस पीढ़ा पर बैठने वाली थी कि उसके कपड़े के धोने से बच्चे की रोने की आवाज़ आने लगी। तब उसकी बड़ी बहन को बड़ा ही आश्चर्य हुआ। तब उसने अपने छोटी बहन से कहा कि तू अपने संतान को मारने का दोष मुझ पर लगाना चाहती है, अगर इसे कुछ हो जाता तो क्या होता। तब छोटी बहन ने कहा कि दीदी ये तो पहले ही मरा हुआ था, लेकिन आपके प्रताप से ही ये जीवित हुआ है। तब पूर्णिमा के व्रत की शक्ति का लहर दोनों बहन ने पूरे नगर में फैला दिया और पूर्णिमा का व्रत पूरे नगर में करने का ऐलान कर दिया। और बड़ी बहन के साथ साथ पूर्णिमा का व्रत करने से छोटी बहन का भी संतान सुख मिल गया और सब लोग सुखी पूर्ण रहने लगे। तो ये कथा मेरा यहीं तक का था दोस्तों। कैसा लगा ये कथा आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे मेरे वीडियो का नया नोटिफिकेशन आप सभी के पास सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि पूर्णिमा के दिन हर आदमी इस कथा को सुन सके। तो चलिए मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।